अस्सलाम वालेकुम आज मैं आप लोग के लिए लेकर आई हूँ नो फेल मटर आलू के पराठों की रेसिपी जिन्हें बनाना बहुत आसान है, बहुत ही इंस्टेंट और बहुत ही खुशबूदार मसाले के साथ मैं इन्हें बनाऊँगी। जो मैं मसाला बनाऊँगी ना, वो बहुत ही ज़बरदस्त मसाला होगा। ये मसाले को आप एक बार ज़रूर से ट्राई करिएगा, पराठे बहुत मज़ेदार बनते हैं, टेस्टी बनते हैं, लाजवाब बनते हैं। अगर आपके डिवाइस में चैनल सब्सक्राइब नहीं तो पहले चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे कि मेरी वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बराबर से मिले। तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, सबसे पहले मैं आपके साथ मसाले की रेसिपी शेयर करूँगी, जिसके लिए मैंने वन टेबल स्पून जितना सौंफ यानी फेनल सीड्स लिया है, वन टेबल स्पून जितना कोरिएंडर सीड्स यानी कि धनिया, वन टेबल स्पून जितना कुमिन सीड्स यानी कि ज़ीरा, वन टेबल स्पून जितना काली मिर्च यानी कि ब्लैक पेपर और टू से थ्री मैंने यहाँ पे लाल मिर्च लिए हैं। और ये बहुत ही ज़बरदस्त मसाला बनकर रेडी होता है। जब आप इस मसाले को बनाकर आप अपने पराठे में डालेंगे ना तो लाजवाब आपके पराठे बनेंगे। तो इसे हमें ड्राई रोस्ट करना है। मीडियम टू लो फ्लेम में इसे हम ड्राई रोस्ट कर लेंगे। इसमें एक अच्छी सी खुशबू आने तक हमें इसे रोस्ट करना है। तो इन मसालों से एक भुनी सी अच्छी सी खुशबू आने लगी, फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे और इसे ठंडा करके ग्राइंड कर लेंगे। हमें दरदरा सा ग्राइंड करना है। इसे मैं प्लेट में ट्रांसफ़र करेंगे और अभी इसे हम साइड कर देते हैं। सेम इसी जार में हम यहाँ पे मटर ऐड कर देंगे। तो मैंने यहाँ पे 500 ग्राम्स छिले हुए मटर लिए हैं। इसे हम दरदरा सा ग्राइंड करना है। हमें दरदरा सा बारीक, आपको ज़्यादा बारीक नहीं ग्राइंड करना है, आपको इसे दरदरा सा ग्राइंड कर ले। तो मैंने इसे ग्राइंड कर लिया है। चलते हैं नेक्स्ट स्टेप की तरफ। यहाँ पे एक पैन लेंगे। यहाँ पे मैं वन टेबल स्पून जितना ऑयल का यूज़ कर रही हूँ, जिसे हम हीट कर लेंगे। इसके बाद इसमें सौंफ, ज़ीरा और धनिया ऐड करेंगे, जो कि थोड़ा थोड़ा सा है। और इसी के साथ हम यहाँ पे एक लार्ज साइज़ की प्याज को आमलेट साइज़ में कट करके ऐड कर देंगे और इसे पिंक होने तक हम फ्राई कर लेंगे। तो प्याज हमारी पिंक हो गई है। अब हमें क्या करना है, इसमें से जो हाफ़ क्वांटिटी है प्याज की उसे अभी हम टेक आउट कर लेंगे, बाकी की हम इसी पैन में रहने देंगे। तो मैंने हाफ़ क्वांटिटी प्याज की निकाल ली है, इसे भी हम साइड कर देते हैं। और अब सेम पैन में हम क्या करेंगे, जो मैंने दरदरा सा मटर को ग्राइंड किया था उसे हम पूरा का पूरा इस पैन में ऐड कर देंगे और इसे फ्राई कर लेंगे। मटर हमारी जल्दी कुकड हो जाती है, फ्राई होते होते ही कुकड हो जाएगी और बहुत ही अच्छी सी खुशबुएँ आने लगती हैं। इसी के साथ इसमें टेस्ट के हिसाब से लाल मिर्च पाउडर ऐड करेंगे। आपको अगर लाल मिर्च पाउडर नहीं ऐड करना है तो आप स्किप कर सकते हैं। इसी के साथ ग्रेट किया हुआ अदरक ऐड करेंगे। मैंने यहाँ पे लहसुन का यूज़ नहीं किया है, आप चाहें तो लहसुन ऐड कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे सिर्फ अदरक को लिया है। इसी के साथ टेस्ट के हिसाब से आपको नमक ऐड करना है। तो मैंने यहाँ पे वन टेबल स्पून जितना मैं पिंक साल्ट यूज़ करती हूँ, इसलिए मुझे ज़्यादा ऐड करना होता है। आप नॉर्मल जो साल्ट ऐड करते हैं उसे अपने हिसाब से ऐड करिएगा। और जो मैंने मसाला ग्राइंड किया था, मैं इस पॉइंट में हाफ़ क्वांटिटी मसाले की ऐड कर दूँगी। मैं यहाँ पे अभी हाफ़ ऐड कर रही हूँ, आगे मैं बाद में ऐड करूँगी। और इसे हम फ्राई कर लेंगे। इसी के साथ मैं यहाँ पे हरी मिर्चियाँ ऐड करूँगी थोड़ी सी अपने टेस्ट के हिसाब से। अगर आपके घर में छोटे बच्चे हैं तो हरी मिर्चियाँ आप स्किप भी कर सकते हैं। और इसे हम फिर से फ्राई करेंगे। बहुत ही अच्छे से ये पराठे बनते हैं क्योंकि जो ये फ्राई वाला जो टेक्सचर आता है ना, जो हमारे मटर फ्राई हो जाते हैं, रियली बहुत मज़े के लगते हैं। तो ये देखिए, हमने लाइटली पिंक होने तक इन्हें फ्राई कर लिया है। अब हम यहाँ पे आलूओं को मैश कर लेंगे। तो मैंने उबले हुए 500 ग्राम यानी आधा किलो जितना, हाफ़ के जी जितना आलूओं को बॉईल कर लिया था, उनका छिलका निकाल के और एक मैसर के हेल्प से हम डायरेक्टली इसी में मैश कर देंगे। और आप मसाले की जो टेक्सचर है वो देख सकते हैं, जो हमारी मटर है ना, आप किनारे से देख सकते हैं कितनी गोल्डन तक ब्राउन हुई है। आप सोचिए जब ये स्टफिंग हम पराठों में करेंगे तो कितने पराठे हमारे लाजवाब बनेंगे। इसी के साथ थोड़ी देर हम आलू को भी फ्राई कर लेंगे, अच्छे से मिक्स कर देंगे और ये अच्छे से मिक्स हो गए हैं। फ्लेम को हम मीडियम टू हाई पे रखे हुए हैं। तो आपको एक बात का और ध्यान रखना है, जो आलू हम मैश करेंगे ना, बिल्कुल से मैश नहीं कर देंगे क्योंकि पराठे में थोड़े थोड़े से जो टुकड़े होते हैं आलू के, वो बहुत अच्छे लगते हैं। तो हम उस हिसाब से करेंगे कि हमारे थोड़े आलू मैश भी हो जाएँ, थोड़े से इसमें जो टुकड़े हैं वो भी बाकी रहें, तो उस हिसाब से हम इसे मैश करेंगे। और इसके बाद जब हमारे आलू मैश हो जाएंगे, इसमें मैं वन टेबल स्पून जितना भरकर चाट मसाला पाउडर ऐड करूँगी, जो कि हमारे पराठे में थोड़ा सा खटास लाता है। और इसी के साथ मैंने नमक चेक किया था, नमक मुझे कम लग रहा था क्योंकि मैं पिंक सॉल्ट यूज़ करती हूँ, रॉक सॉल्ट, तो वो थोड़ा ज़्यादा क्वांटिटी में लगता है, इसलिए मैं कम था, मैंने यहाँ पे ऐड कर दिया। और जो मसाला मैंने बचाया था उसे हम पूरा का पूरा इस पॉइंट में ऐड कर देंगे। आप देख लीजिएगा, आपको जितनी ज़रूरत हो उतने ऐड करिएगा। और जो मैंने प्याज को निकाला था इस पॉइंट में हम ऐड कर देंगे। तो मैंने इस पॉइंट में इसलिए ऐड किया है क्योंकि जो वो हमारी प्याज उसमें बाकी थी वो अच्छे से फ्राई हो गई और जो मैंने निकाली थी इसमें थोड़ा सा क्रंच बाकी है। तो दोनों का जो एक मिक्सचर होता है ना, जो टेस्ट आता है बहुत ही लाजवाब आता है। आपके जो पराठों में फ्राई वाले प्याज का भी रहेगा और जो ये हाफ़ फ्राई है ये भी आपके पराठों में इसका भी टेस्ट बहुत लाजवाब लग, लगता है और प्याज कच्ची भी नहीं रहती है। आप सोच सकते हैं कि कितने लाजवाब ये पराठे बनकर रेडी हो, होंगे। इसी के साथ मैं यहाँ पे एक अच्छे से फ्लेवर के लिए धनिया यूज़ कर रही हूँ और स्टफिंग हमारी बिल्कुल रेडी है। आटे को मैंने पहले से सॉफ्ट गूंद करके रखा था। जैसे कि हम लोग रोटी के लिए सॉफ्ट आटा लगाते हैं, नमक ऐड करके मैंने रोटी जैसा सॉफ्ट आटा लगाया है और इसकी हम एक कटोरी का सेब का पोर्शन लेकर इसे एक कटोरी की तरह बना लेंगे और भर भर कर आप जितना चाहें स्टफिंग फिल करें। बिल्कुल भी स्टफिंग फिल करने में कंजूसी नहीं करें क्योंकि जब आप सॉफ्ट आटा लगाएंगे तो आपको बेलने में बिल्कुल भी दिक्कत नहीं होगी। तो आप देख सकते हो मैंने स्टफिंग को भर भर कर इसमें ऐड किया है और आप इस तरह से अपने हाथों की मदद से इसको उठाते हुए इस तरह से आप इसे तो सारे पोर्शन को उठाते हुए एक साथ ही आपको चिपका देना है और इस तरह से हम हमारा ये पराठा बेलने के लिए बिल्कुल रेडी है। इसे हम कोट करेंगे सूखे आटे में या फिर मैदे में और इसे बेल लेंगे। हल्के हाथों से इसे किनारे से बेस बेलन लाते तक इसे हमें बेल लेना है और आप देख सकते हो हमारा पराठा बिल्कुल इक्वली बराबर से बेलकर रेडी हुआ है और ये बिल्कुल भी कहीं भी ना तो चिपका है ना फटा है। दूसरी लोई भी पराठे के हम इसी तरह सेम सेम मेथड के साथ बना लेंगे और ये पराठे बहुत ही इंस्टेंट, बहुत ही जल्दी बनकर रेडी होते हैं। बहुत ही कम टाइम में आपके फटाफट से पराठे बनते जाते हैं। इस तरह से मैं सारे पराठों को बेल लूँगी और हम बराबर से बेलते जाएंगे और फ्राई भी करते जाएंगे। तो तवा को मैंने पहले से प्री हीट कर लिया था, उसमें मैंने पराठों को ऐड किया। आपको ज़्यादा हीटिंग में पराठों को फ्राई नहीं करना है, आपको मीडियम टू लो फ्लेम में पराठों को फ्राई करना है। मैं यहाँ पे बटर का यूज़ कर रही हूँ, आप देसी घी या बटर में इन्हें फ्राई करें, बहुत मज़े के लगते हैं। बाकी तो आप कोई भी ऑयल में भी इन्हें फ्राई कर सकते हैं। और क्रिस्पी क्रिस्पी सा होने तक मीडियम टू हाई फ्लेम में मैंने इन्हें फ्राई कर लिया है और पराठे हमारे लाजवाब से फ्राई हो गए, जो कि आपको दिख भी सक दिख भी रहे होंगे। बहुत ही मज़ेदार ये पराठे बनकर रेडी होते हैं। उम्मीद करती हूँ कि आपको भी ये पराठे बहुत मज़े के लगे होंगे। तो एक बार मेरी मेथड के साथ पराठे ज़रूर से ट्राई करें, इंशाअल्लाह आपको बहुत मज़े के लगेंगे। कैसी लगी ये वीडियो कमेंट सेक्शन में बताना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर दीजिएगा और अगर आपको सारे वीडियोज़ अच्छे लगते हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और ये गर्मा गर्म से पराठे आप सॉसेस, चटनी या फिर कोई भी आपके पास चटनी हो आप इन्हें सर्व करें, अचार के साथ सर्व करें, बहुत मज़े के लगते हैं। तो अब मैं इन्हें तोड़ करके दिखाती हूँ कि जो मैंने स्टफिंग फिल करी है वो कहाँ तक पहुँची है, यानी किनारे तक पहुँची है या नहीं। तो ये देखिए, जब हम एक लोई का बनाते हैं ना तो पूरी स्टफिंग हमारे किनारे तक पहुँचती है, इसलिए आप कोशिश करिए अगर आप दो लोई का बनाते हैं तो एक लोई का बनाइए। और आपको जिस तरह इजी लगे आप दोनों तरह से बना सकते हो, पर एक लोई का पराठा जो होता है वो ज़्यादा किनारे तक पहुँचता है और बहुत मज़े का लगता है। तो इसे हम चटनी के साथ सर्व करेंगे और आप चाहें तो सॉसेज, चटनी या फिर अचार के साथ सर्व करें, इंजॉय करेंगे। और तो और ये पराठे बच्चों को भी बहुत पसंद आते हैं। उम्मीद करती हूँ आपको भी बहुत अच्छे लगे होंगे। अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना बनता है, एक लाइक करिए, कमेंट्स करिए और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करिए इसे। अगर चैनल सब्सक्राइब नहीं तो सब्सक्राइब करे बगैर चैनल से ना जाइएगा। तो अब दीजिए अपनी प्यारी सी दुआओं के साथ इजाज़त। इंशाअल्लाह फिर मिलते हैं नेक्स्ट न्यू रेसिपी के साथ। तब तक के लिए अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़। Thank you for watching. Take care. Bye bye.